So hello friends, welcome to GATE ACADEMY. आज हम क्या देख रहे थे, हम लोग क्या आगे देखने वाले हैं कि जो हमने सीरीज स्टार्ट किया था लक्ष्य रेलवे, उसी का क्या करेंगे हम लोग नेक्स्ट जो पार्ट है उसको हम क्या करेंगे देखने वाले हैं। ठीक है, तो देखिए ये जो सीरीज है मैंने पहले ही बताया था कि इसमें इतने ही वही क्वेश्चंस आपको एग्जाम, वही क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे इस सीरीज में जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत महत्वपूर्ण है, अति महत्वपूर्ण है। ठीक है, नाउ यहाँ पे देखिए, जैसे कि आपको पता है 7900 पोस्ट है, 7900 प्लस पोस्ट आया हुआ है आपके RRB JE में। ठीक है, तो जिसमें CBT 1 GATE ACADEMY ने कोर्स लॉन्च किया है CBT 1 के लिए, जिसका प्राइस रखा गया है आपका 499, और ये CBT 1 plus CBT 2 के लिए जो ये कोर्स है इसको आ, रखा गया है ट्रिपल सेवन, सेवन सेवन सेवन। ठीक है, तो अगर आप इंटरेस्टेड है तो इसको अवाइल कीजिए और अपनी प्रिपरेशन को क्या कीजिए, बेहतर बनाइए। ठीक है, अभी देखिए जो हम लोगों ने सीरीज स्टार्ट किया था उसका एक अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन, ये उस टाइप के क्वेश्चंस हैं जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से अति महत्वपूर्ण है और आप इन्हीं टाइप के क्वेश्चंस को अपने CBT 2 में क्या करोगे, देखोगे कि किस टाइप के क्वेश्चन, देखो कैसे क्वेश्चंस आते हैं, तो इन्हीं टाइप के क्वेश्चन को क्या करोगे आप लोग एग्जाम में देखोगे। पहला क्वेश्चन is close system. A closed system is, is one in which, सबसे पहले तो सिस्टम, मैंने आपको इसके प्रीवियस क्वेश्चन में बताया था कि सिस्टम जो होते हैं, सिस्टम तीन टाइप का होगा। पहला कौन सा सिस्टम होगा, ये होता है closed system. Closed system, system से एक क्वेश्चंस आप बराबर एग्जाम में देखेंगे तो पहला जो है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, closed system. The first kind of the system is called as the closed system, second is open system and the third one is isolated system. Third one is isolated system. तो इसको आप लोग क्या करेंगे, ध्यान रखेंगे। First question is a closed system, second first system is a closed system, second system is a open system and the third system is okay, one minute, And the third system is isolated system. Open system में क्या होता है, जिसमें सिस्टम और सराउंडिंग के बीच में, ओपन सिस्टम क्या होता है, जिसमें सिस्टम और सराउंडिंग के बीच में क्या होगा, मास का इंटरेक्शन नहीं होगा, बट एनर्जी का क्या होगा, इंटरेक्शन होगा। इसमें क्या होगा, मास का जो इंटरेक्शन है ये बिल्कुल भी मास का इंटरेक्शन नहीं होगा सिस्टम और सराउंडिंग के बीच में, बट एनर्जी का क्या होगा, इंटरेक्शन होगा। इसको ध्यान रखो। ओपन सिस्टम में क्या होता है, मास का भी इंटरेक्शन होगा और एनर्जी का भी इंटरेक्शन होगा। आइसोलेटेड सिस्टम में क्या होता है, ना ही मास का इंटरेक्शन होगा सिस्टम और सराउंडिंग के बीच में, और ना ही क्या हो जाएगा, एनर्जी का इंटरेक्शन होगा। मतलब मास का भी इंटरेक्शन नहीं होगा और एनर्जी का भी क्या होगा, इंटरेक्शन नहीं होगा किसमें, आइसोलेटेड सिस्टम में। एक चीज जो आपको ध्यान रखना है। दूसरा चीज, अगर मैं क्लोज्ड सिस्टम की बात करूं तो क्लोज्ड सिस्टम में मास का अगर इंटरेक्शन नहीं होता है, इसीलिए इस क्लोज्ड सिस्टम को हम क्या बोलते हैं, क्वांटिटी ऑफ मैटर। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, क्वांटिटी ऑफ मैटर और रीजन इन स्पेस। और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, क्वांटिटी ऑफ मैटर और region in space, region in space. समझ में आ गया? ये है आपका क्लोज सिस्टम। तो कुछ भी लिखा सकता है, क्वांटिटी ऑफ मैटर लिखा सकता है, रीजन इन स्पेस लिखा हुआ आ सकता है। उसके बाद हम देखते हैं ओपन सिस्टम। अब ये ओपन सिस्टम क्या होता है, जिसमें मास का भी इंटरेक्शन होगा सिस्टम एंड सराउंडिंग के बीच में और एनर्जी का भी इंटरेक्शन होगा सिस्टम एंड सराउंडिंग के बीच में, ठीक है। इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, <clears throat> control volume system, control volume, control volume system या फिर फिक्स्ड वॉल्यूम सिस्टम। और क्लोज सिस्टम को हम लोग क्या बोलते हैं, इसमें मास का तो इंटरेक्शन नहीं होता, तो जब क्लोज सिस्टम में मास का इंटरेक्शन नहीं होता है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, क्लोज सिस्टम में जब मास का इंटरेक्शन नहीं होता है तो उसको हम लोग बोलते हैं फिक्स्ड मास सिस्टम। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, फिक्स्ड मास सिस्टम, ठीक है। तो ये क्लोज्ड वन से, ये क्लोज सिस्टम से आप क्या कर सकते हो, ये क्लोज सिस्टम से आप क्या कर सकते हो, डिफाइन कर सकते हो। Mass does not cross the boundary of the system through the energy do, ये मास, ये क्या सही है देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट, नेक्स्ट हम लोग ऑप्शन देखते हैं। Mass crosses the boundary but not energy, ये गलत है कि सही है? मास कहाँ क्रॉस करता है, गलत है। नाइदर मास नॉर एनर्जी, ये भी गलत है। Both energy mass will be correct, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, mass does not cross the boundary of the system but energy क्या होगा, एनर्जी क्या करेगा आपका, क्रॉस करेगा सिस्टम और सराउंडिंग में, ठीक है। तो इसको ध्यान रखना, इतनी सारी चीजें आपको ध्यान रखना है। यहां से आपका सिस्टम से एक क्वेश्चन आपको बनेगा ही बनेगा।
ये आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से अति महत्वपूर्ण। Second one, a close system and its surrounding can interact by. अब देखिए मैंने क्या बताया था, क्लोज सिस्टम में क्या होता है, मास का इंटरेक्शन नहीं होगा बट एनर्जी का क्या हो जाएगा, इंटरेक्शन होगा। तो अगर suppose this is my system, ये क्या है मेरा सिस्टम है, suppose this is my system और ये क्या है मेरा सराउंडिंग। अगर सिस्टम और सराउंडिंग में मास का इंटरेक्शन नहीं होगा और एनर्जी का इंटरेक्शन होगा, वो क्या होता है, क्लोज सिस्टम। तो ये एनर्जी क्या है, व्हाट इज द एनर्जी? क्या हीट एक एनर्जी का फॉर्म है? सर बिल्कुल है। वर्क क्या है, एनर्जी का फॉर्म है? हाँ सर बिल्कुल है। तो हीट एंड वर्क बोथ क्या है आपका, हीट एंड वर्क जो दोनों है वो क्या है आपका, एनर्जी है, एनर्जी, इसको ध्यान रखोगे। हीट एंड वर्क बोथ क्या है, एनर्जी। तो heat transfer and work transfer both क्या है आपका, एनर्जी है। तो आंसर क्या हो जाएगा, सी। आंसर क्या हो जाएगा, सी। ठीक है, तो इसको ध्यान रखेंगे, एनर्जी का ट्रांसफर जो होता है क्लोज सिस्टम होता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप एग्जाम में open system, close system, isolated system से बराबर क्वेश्चंस आपको एग्जाम में देखने के लिए मिलता है। Next question, which one of the following is the extensive property, extensive property of a thermodynamic system. अब देखो प्रॉपर्टी जो होता है, ये प्रॉपर्टी की अगर मैं बात करूं तो ये जितने भी प्रॉपर्टी हैं इसको, व्हाट इज प्रॉपर्टी, ठीक है। अब देखिए प्रॉपर्टी क्या होता है, सिस्टम, सिस्टम की कोई कैरेक्टरिस्टिक होता है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, प्रॉपर्टीज होते हैं, प्रॉपर्टी बोलते हैं, ठीक है। यहां पर एक मेजर मैं आपको डेफिनेशन बताता हूं, characteristic of the system, characteristics of the system, मैंने क्या बोला, characteristics of the system which can be, which can be assign number, which can assign number. अब इसको ध्यान से सुनना। देखिए अगर सपोज ये कोई सिस्टम है, इसका कुछ कलर होगा और इसका कुछ स्मेल होगा सिस्टम का क्या हो जाएगा, कुछ कलर होगा, कुछ इसका स्मेल होगा, और इसमें प्रेशर भी होगा, टेम्परेचर भी होगा, वॉल्यूम भी होगा, ये कुछ भी होंगे, एंथैल्पी भी होगा, इसका कुछ एंट्रोपी भी होगा। तो क्या मैं कलर और स्मेल को नंबर से डिनोट कर सकता हूं क्या, कि एक कलर, दो कलर, तीन कलर नहीं कर सकता। Smell, one colour, one smell, two smell, three smell, तो इसको नंबर से डिनोट नहीं कर सकता। तो सिस्टम का जो प्रॉपर्टी है, ये, ये आया हुआ क्वेश्चन है, ट्रिकली क्वेश्चन, इसको ध्यान से सुनिए। कलर को मैं क्या बोलता हूं, कलर क्या होता है, कलर तो कैरेक्टरिस्टिक है, बट सिस्टम जिसको नंबर से डिनोट नहीं कर सकते, कैरेक्टरिस्टिक ऑफ द सिस्टम है बट इसको नंबर से डिनोट नहीं कर सकते, इसीलिए हम इसको क्या बोलते हैं, ये सिस्टम की प्रॉपर्टी नहीं है। तो सिस्टम की प्रॉपर्टी क्या होगी, प्रेशर होगा, टेम्परेचर होगा, वॉल्यूम होगा, एनर्जीज होंगे। ये क्या होता है सिस्टम का प्रॉपर्टी। क्यों? क्योंकि इसको नंबर से हम डिनोट कर सकते हैं। प्रेशर को कैसे डिनोट करेंगे, 1 बार, 2 बार, 3 बार, 4 बार, ये क्या कर सकते हैं हम, ऐसे डिनोट कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप देखोगे तो टेम्परेचर को कैसे डिनोट कर सकते हो आप, 300 डिग्री सेंटीग्रेड, 400 डिग्री सेंटीग्रेड। वॉल्यूम को 1 metre cube, 2 metre cube, 3 metre cube, 5 metre cube, इसको हम क्या कर सकते हैं, डिनोट कर सकते हैं। तो इसको ध्यान रखेंगे। तो यहाँ पे दो टाइप के आपके सिस्टम की प्रॉपर्टी होती है। पहला प्रॉपर्टी की अगर मैं बात करूं तो इसको हम लोग बोलते हैं intensive property, and the second one is called as extensive property. Intensive property mass पे डिपेंड नहीं करता इंटेंसिव प्रॉपर्टी, और ना ही सिस्टम के साइज पे डिपेंड करता है, ना ही मास पे डिपेंड करेगा और ना ही सिस्टम के साइज पे डिपेंड करेगा। बट जो मास और सिस्टम के साइज पे डिपेंड करता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी। तो जो भी, अगर मैं इंटेंसिव प्रॉपर्टी की बात करूं, ठीक है, इसको देखते हैं। अगर मैं इंटेंसिव प्रॉपर्टी की बात करूं तो प्रेशर जो होगा, सपोज ये कोई इतना बड़ा सिस्टम है, समझ में आ गया, इसका सपोज प्रेशर मैंने क्या रखा है, 2 बार है, लेकिन अगर इसको मैं आधा कर दूं तो ऐसा नहीं है कि इसका प्रेशर आधा हो जाएगा। इसीलिए सिस्टम का जो इंटेंसिव प्रॉपर्टी होता है वो साइज पे कभी डिपेंड नहीं करता। तो प्रेशर जो होगा ये क्या हो जाएगा, ये जो प्रेशर है ये क्या हो जाएगा, इंटेंसिव प्रॉपर्टी, ठीक है। टेम्परेचर, सपोज इस सिस्ट-, इस पूरे सिस्टम का टेम्परेचर जो है, इस पूरे सिस्टम का टेम्परेचर, सपोज इस पूरे सिस्टम का टेम्परेचर, ये जो सिस्टम है हमारा, इसका पूरे का टेम्परेचर सपोज मान लो 30 डिग्री सेंटीग्रेड है। तो 30 डिग्री सेंटीग्रेड का टेम्परेचर है तो सिस्टम को मैं कट कर दूं अगर बीच से तो ऐसा नहीं कि टेम्परेचर हाफ हो जाएगा, मतलब इस पार्ट का भी 30 डिग्री सेंटीग्रेड रहेगा और यहाँ का भी क्या रहेगा, टेम्परेचर आपका 30 डिग्री सेंटीग्रेड रहेगा। तो टेम्परेचर अभी आपका क्या है, इंटेंसिव प्रॉपर्टी है, मतलब प्रेशर एंड टेम्परेचर बोथ क्या है आपका, इंटेंसिव प्रॉपर्टी है। बट अगर मैं एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी की बात करता हूं, बट अगर मैं एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी की बात करता हूं तो मास, अगर सपोज ये वॉल्यूम पे एयर का मास है, अगर कट कर दूं तो मास उतना ही नहीं रहेगा, आधा हो जाएगा। एनर्जी, सिस्टम की जो एनर्जी होगी वो भी अगर सिस्टम को पार्ट में डिवाइड करूंगा तो क्या हो जाएगा, वो उस पार्ट के अकॉर्डिंग क्या रहेगा आपका, एनर्जी हो जाएगा। तो याद रखिए pressure and temperature, mass, energy. अब यहां पे ध्यान से सुनिएगा, डेंसिटी ये भी क्या है आपका, इंटेंसिव प्रॉपर्टी है, बट एनर्जी में तो सब टाइप का एनर्जी आएगा, एंथैल्पी, नाउ एंट्रोपी, ये सब क्या है आपका, एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है। और यहां पर मैं एक चीज डिफाइन करता हूं, all specific, all specific terms of energy, ये क्या है आपके all specific terms of the energy. Suppose specific enthalpy, ठीक है, जिसको मैं स्मॉल एच बोल दूं, स्पेसिफिक एंट्रोपी, ये दोनों क्या है, जो भी स्पेसिफिक एनर्जी होगा, specific pressure, specific gravitational energy, specific kinetic energy, अगर स्पेसिफिक वर्ड जुड़ गया तो उसको आपको क्या समझना है, ये क्या है, इंटेंसिव प्रॉपर्टी है। इसको ध्यान रखेंगे, क्वेश्चन यहां से बराबर आपको पूछेगा प्रॉपर्टी। अब यहाँ पे एनर्जी, ये, ये ई फॉर क्या है, एनर्जी, ठीक है। तो यहाँ पे दो तीन चीज ध्यान रखना है, कलर और स्मेल जो होता है सिस्टम का कैरेक्टरिस्टिक तो है बट प्रॉपर्टी नहीं है। प्रॉपर्टी किसको बोलते हैं, जिसको नंबर हम असाइन कर सकते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्रॉपर्टी बोलेंगे। यहाँ पर इंटेंसिव प्रॉपर्टी मतलब जो मास पे भी डिपेंड करेगा और साइज, मास और साइज दोनों पे डिपेंड नहीं करता, वो क्या होता है हमारा इंटेंसिव प्रॉपर्टी। बट जो मास और साइज दोनों पे डिपेंड करता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी। यहाँ पर चीजें आपको क्लियर हुई होगी। अब देखिए यहाँ पर प्रेशर टेम्परेचर, ये जो एग्जांपल मैंने बताया डायरेक्ट क्वेश्चन में पुट, पुट करेगा और आपको यहाँ पे पूछेगा। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, extensive property of a thermodynamic system. क्या है एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी? डेंसिटी तो नहीं होगा, टेम्परेचर भी नहीं होगा, प्रेशर भी नहीं होगा, तो वी फॉर वॉल्यूम मतलब A for apple will be the correct answer. तो इसको आप लोग ध्यान रखेंगे, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। Now the next question, the energy. अभी मैंने आपको क्या बताया, एनर्जी।
एनर्जी क्या है? एनर्जी चाहे प्रेशर एनर्जी बोल दे, चाहे आपको काइनेटिक एनर्जी बोल दे, चाहे ग्रेविटेशनल एनर्जी बोल दे, ये सभी क्या है आपके एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी में आते हैं। और इंटेंसिव प्रॉपर्टी मैंने आपको बताया था क्या, प्रेशर, टेम्परेचर, डेंसिटी। अब ध्यान रखना यहाँ पे विस्कोसिटी, ये भी क्या है आपका इंटेंसिव प्रॉपर्टी है। थर्मल कंडक्टिविटी, ये भी क्या, इसको, इसको हो सके तो आप नोट डाउन कर लीजिए। थर्मल कंडक्टिविटी भी क्या है आपका इंटेंसिव प्रॉपर्टी आपके सिस्टम की है। तो इसको आपको क्या करना है, ध्यान रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। Now the next one, the compressor with the isothermal compression will required. अब देखो कंप्रेसर, <clears throat> सबसे पहले कंप्रेसर क्या करता है, कंप्रेसर का वर्किंग क्या होता है, कंप्रेसर जो होता है कंप्रेसिबल फ्लूइड को क्या करेगा, कंप्रेस करेगा, मतलब एयर को कंप्रेसिबल फ्लूइड, जहां पर भी कंप्रेसर आ गया वहां पे अगर आपको पूछा तो नंबर कौन सा यूज होगा, मैक नंबर, इसको ध्यान रखेंगे। दूसरा चीज, कंप्रेसिबल फ्लूइड को ही क्या करता है, कंप्रेसिबल फ्लूइड को ही कंप्रेसर क्या करता है, कंप्रेस करेगा। ये हमको समझ में आ गया। The compressor with the isothermal compression will required. अब देखिए, अगर मैं पीवी डायग्राम एक ड्रॉ करता हूं, मैं क्या किया यहां पर पीवी डायग्राम प्लॉट किया, ठीक है। अब इसको ध्यान सुनिए, ये देखिए, ठीक है। अब देखते हैं, ये सपोज ये एक लोअर प्रेशर था, उसके बाद हमको यहाँ हायर प्रेशर तक पहुंचाना है, मतलब P1 और ये क्या हो जाएगा P2, ठीक है। अब ये जो डायग्राम है कौन सा, PV diagram, very important question, इसको 3-4 स्टार लगा लो। ये क्वेश्चन किसी न किसी फॉर्म में आएगा कंप्रेसर का, तो जो यहाँ पे कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ बस उतना ही आपको करना है, आपका कंप्रेसर का कॉन्सेप्ट क्या हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा। सपोज मुझे यहां से जब यहां प्रेशर पहुंचाना है तो तीन तरह से पहुंचा सकता हूं मैं। सबसे पहला, अगर सपोज यहां से मैंने क्या किया, सक्शन किया, सक्शन के बाद अब मैं कंप्रेशन करूंगा, तो एक मेथड होता है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, isothermal compression, PV is equal to C, ये हो गया। दूसरा अगर मैं कंप्रेशन की बात करूं, दूसरा अगर मैं कंप्रेशन की बात करूं तो यहां पर जो दूसरा कंप्रेशन होगा वो होता है आपका पॉलीट्रॉपिक, मतलब PV to the power n is equal to C। और अगर मेरे को तीसरा कंप्रेशन इसको करना है, तीसरा प्रोसेस, तीसरा प्रोसेस अगर मुझे करना है तो यहां पर देखिए इसको मैं नाम दे देता हूं क्या, Adiabatic PV to the power gamma is equal to C. अब देखिए area under the PV diagram, ये क्या होता है, सपोज ये पीवी डायग्राम है, ये कोई प्रोसेस हुआ है तो इसके अंदर का जो एरिया होगा, ये वाला एरिया, ये क्या होता है, वर्क डन होता है। अब आप देखिए कि अगर मैं पहला प्रोसेस, ये पहला प्रोसेस, सॉरी ये वन है, वन से क्या है, सबसे पहले मैं टू बोलता हूं इसको, इसको टू, टू डैश बोल देता हूं, इसको टू डबल डैश। जब वन टू टू डैश कर रहा हूं तो वर्क डन क्या लग रहा, सॉरी वन टू टू करूंगा तो वर्क डन क्या हो जाएगा, वन टू टू डैश करूंगा तो वर्क डन क्या हो जाएगा, वन से टू डबल डैश प्रोसेस को करूंगा तब ये क्या होगा। अब देखिए ध्यान से, इसमें क्या होता है, देखिए ये एरिया होगा किसके लिए, आइसोथर्मल प्रोसेस के लिए ये वाला एरिया होगा। तो एरिया उसके बाद ये किसके लिए होगा, पॉलीट्रॉपिक के लिए होगा, वन टू टू डैश। और ये जो एरिया होगा, ये जो बड़ा वाला एरिया है, ये किसके लिए होगा, एडियाबेटिक के लिए। तो मैं क्या देखता हूं, वर्क डन एडियाबेटिक में सबसे ज्यादा लग रहा है, उसके बाद पॉलीट्रॉपिक में लग रहा है, और सबसे कम किस में लग रहा है, आइसोथर्मल प्रोसेस में लग रहा है। तो इसको ध्यान रखोगे, वेरी इंपॉर्टेंट यहां पर जो चीज मैंने बताया आपको, ठीक है, इसको आपको ध्यान रखना है। ये जो मैंने आपको बताया यहाँ पे वर्क डन, ये क्या हो जाएगा, वर्क डन, ये क्या है वर्क डन, ये क्या है आपका वर्क डन, ठीक है। तो वर्क डन जो होगा आइसोथर्मल प्रोसेस के लिए क्या हो जाएगा, सबसे कम होगा, और उसके बाद पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस के लिए, उसके बाद जो वर्क डन होगा किसके लिए हो जाएगा आपका, एडियाबेटिक के लिए। मतलब इसको ध्यान रखिएगा आप लोग, मिनिमम अगर वर्क डन पूछेगा कंप्रेसर में किसमें लगता है तो आपको ध्यान रखना है PV to the power C direct ये दे देगा, या फिर क्या बोलेगा आइसोथर्मल प्रोसेस, यहां पर लिखा रहेगा आइसोथर्मल प्रोसेस। उसके बाद अगर मैक्सिमम वर्क डन की बात करेगा यहाँ पे तो ये क्या हो जाएगा, PV to the power gamma is equal to C. इसको हम लोग क्या बोलते हैं, एडियाबेटिक प्रोसेस। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, adiabatic process. Very important questions आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से अति महत्वपूर्ण, ये बराबर क्वेश्चंस आपको एग्जाम में जो है देखने को मिलेंगे किसी ना किसी फॉर्म में, तो इसको आप लोग को क्या करना है, ध्यान रखना है। तो the compressor with the isothermal compressor will required what, constant work input, minimum work input, ये तो होगा नहीं। अगर ये बोल दिया है कि आइसोथर्मल कंप्रेशन, तो आइसोथर्मल कंप्रेशन मतलब क्या होता है, मिनिमम वर्क इनपुट, ये मैक्सिमम तो होगा नहीं, ये नन ऑफ दी अबो भी नहीं होगा, ठीक है। मैक्सिमम किसके लिए होगा आपका, PV to the power gamma is equal to किसके लिए, C। PV to the power gamma is equal to क्या हो जाएगा, सी। तो इसको क्या करना है आपको ध्यान रखना है, ठीक है। Thermal diffusivity of a substance, अब देखिए ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको ध्यान से सुनिएगा।
थर्मल डिफ्यूजिबिलिटी, इसको सबसे पहले थर्मल डिफ्यूजिबिलिटी की अगर मैं बात करूं तो इसको हम लोग अल्फा से डिनोट करते हैं। इसका जो यूनिट होता है वो होता है मीटर स्क्वायर पर सेकेंड। तो आपको क्वेश्चन पूछा, पूछा जाता है कि काइनामेटिक विस्कोसिटी, काइनामेटिक विस्कोसिटी की यूनिट किसके इक्वल होती है, तो ये यूनिट क्या हो जाती है, थर्मल डिफ्यूजिबिलिटी के। तो ये दोनों का यूनिट क्या होता है, मीटर स्क्वायर पर सेकंड। इसको आपको ध्यान रखेंगे, ठीक है। अब देखिए थर्मल डिफ्यूजिबिलिटी यहां से हमको समझ में आ गया अल्फा, और इसको अगर मैं फॉर्मूले के फॉर्म में लिखूं, अल्फा इज इक्वल टू क्या होता है, K by rho into C, where K क्या है यहाँ पे, थर्मल कंडक्टिविटी, थर्मल कंडक्टिविटी, रो क्या है, डेंसिटी, एंड सी क्या है आपका, हीट कैपेसिटी और स्पेसिफिक हीट। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, सॉरी इसको हम लोग बोलते हैं स्पेसिफिक हीट, स्पेसिफिक हीट। और रो एंड सी को एक साथ हम लोग बोलते हैं क्या, हीट कैपेसिटी। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, हीट कैपेसिटी। यहां पर मैंने आपको इतनी सारी चीजें बताई। तो directly proportional to the thermal conductivity, inversely, देखो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, वेरी गुड है, ठीक है। इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू डेंसिटी, ये भी है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू डेंसिटी है। उसके बाद हम क्या देखते हैं, inversely proportional to the specific heat, ये भी है। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, ऑल ऑफ द अबो, ठीक है। ये जो होता है थर्मल डिफ्यूजिविटी क्या बताता है आपको, सॉरी थर्मल डिफ्यूजिविटी आपको क्या बताता है, थर्मल डिफ्यूजिविटी क्या बताता है, rate of propagation of heat. Heat जो होता है किस रेट से प्रोपागेट होगा उसी को आपको क्या बताता है इसमें, ये बताएगा आपका क्या, थर्मल डिफ्यूजिविटी, ठीक है। थर्मल कंडक्टिविटी, इसका भी आपको ध्यान रखना चाहिए। ये क्या होता है, इसका unit watt per metre kelvin. Heat transfer coefficient, ये डायरेक्ट आपका उठ के आएगा, watt per metre square kelvin. क्या चीज, ये डायरेक्ट आपका उठ के आएगा क्या, क्वेश्चंस डायरेक्ट यूनिट का, इसको ध्यान रखना। दूसरा चीज, थर्मल डिफ्यूजिविटी जो होता है, थर्मल डिफ्यूजिविटी जो होता है वो क्या होता है, प्रोपागेशन। जैसे मैंने बताया क्या हीट किस रेट से क्या करेगा, प्रोपागेट करेगा सॉलिड में, उसको क्या करता है ये बताता है, ठीक है। तो ये था आपका आज के लिए, ठीक है। तो आज के क्लास के लिए हम इतना ही करेंगे। नेक्स्ट क्लास में हम डिजाइन के क्वेश्चंस कुछ लेकर आएंगे और आपको बताएंगे कि अब डिजाइन से क्वेश्चन किस टाइप के आते हैं और कैसे क्वेश्चन आते हैं। तो आज के क्लास के लिए इतना ही करते हैं। Thank you very much.